हे माता लक्ष्मी, आज आपकी इस वीडियो को जो भी लायक करें, उसकी गरीबी को हमेशा के लिए खत्म कर देना, उसके जीवन में उसको धन दौलत सुख वैभव से परिपूर्ण कर देना, इस दिवाली के बाद उस व्यक्ति को करोड़ पती बना देना, भक्तों चाहे क्रिपा बनी रहे, माता लक्ष्मी जी की क्रिपा प्राप्त हो जाए और भूल कर भी दीपा वली पर यह साथ गलतियां कभी मत करना, नहीं तो कंगाल होते, देर नहीं लगेगी, धन तेरस का महापर्व भगवान धनवंतरी को समर्पित है, तथा दिवाली का महापर्व मा माता लक्ष्मी और भगवान गणेश को समर्पित है, हिंदु धर्म में, अगर दीपा वली पर घर में दीप जलाकर माता लक्ष्मी की पूजा ना की जाए, तो समझो आपने, धन को ठुकरा दिया है, इस समय घरों को दीपों से सजाया जाता है, भक्तों सबसे पहले जान धन्तेरस को दीपा वली कब है? इस साल धन्तेरस की तिथी की शुरुवात 19 अक्टूबर मंगलवार को सुभह 10 बज कर 32 मिनट पर होगी, और इसका समापन 30 अक्टूबर को दोपहर 1 बज कर 15 मिनट पर होगा, ऐसे में उद्या तिथी के अनुसार 19 अक्टूबर को धन्तेरस का तिवहार मनाया जाएगा, दिवाली हमेशा कार्तिक अमावस्या की रात्री के समय मनाई जाती है, दीपोट सब हमेशा रात में ही किया जाता है, इस साल कार्तिक अमावस्या 31 अक्टूबर को दिन में होगा 40 मिनट से लग रही है दीपा वली के तिवहार में, रात्री के स जानकारी के लिए बता दें धन तेरस पर मात्र दो रुपईया का धनिया लाकर अगर गमले में लगाया जाए तो बहुत ही शुब और मंगलकारी माना जाता है। लेकिन याद रहे धन तेरस पर लाया गया, धनिया और गमले में उगाया गया, धनिया कभी किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं देना चाहिए, घर के हर एक सदस्य को ये खाना चाहिए, धनिया मात्र दो रुपई का आता है, आप ऐसा जरूर करें, खास तोर पर धन, तेरस पर घ दोस्तों को शेयर कर, दीजियेगा, और कमेंट बॉक्स में जय मा लक्ष्मी अवश्य लिखना, जिससे की माता लक्ष्मी की कृपा सदैव आप और आपके परिवार पर बनी रहे, भक्तों आप जानते हैं, धन तेरस और दिवाली पर ऐसी क्या चीज है, जो आपको जरूर खा लेनी चाहिए, साथ ही कुछ ऐसी चीजें भी हैं, जो घर में धन तेरस और दिवाली पर भूल कर भी नहीं बनानी चाहिए, आईए जानते हैं उनके बारे में दोस्तों, धन तेरस की पूजा में और दिवाली की पूजा में आप सीता फल अवश्य लेकर आए, भगवा धनवंतरी को और माता लक्ष्मी को नाशपाती कभी मत करना, शास्त्रों के अनुसार जो व्यक्ति धन तेरस और खास त्योहार पर दिवाली पर सीता फल खा लेता है, उसके जीवन में कभी धन की कमी नहीं होती, सीता फल में साक्षात माता लक्ष्मी का आशीरवाद होता ह माता सीता का आशिरवाद होता है आप सीता फल अवश्य ले माता लक्षमी को दीपावली पर गन्ना अवश्य अर्पित करें बहुत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है गन्ना इस दिन अगर आप खा लेते हैं तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी हो ही नहीं सकती दीपावली पर माता लक्षमी को पांच रंग की मिठाईयां अवश्य अर्पित करें दीपावली पर माता लक्षमी को मखाने जरूर चड़ाने चाहिए जिस तरह मा लक्ष्मी की उत्पत्ती समुद्र से हुई थी उसी तरह मखाने की उत्पत्ती भी जल से हुई थी मखाने भी कमल के पौधे से मिलते हैं धर्मशास्त्रों के अनुसार कमल के फूल और मखाने को बहुत ही शुभ माना जाता है खास तोर पर मखाने की खीर बना कर माता लक्ष्मी को अर्पित करने से घर में धन धान्य के भंडार भरे रहते हैं धर्मशास्त्रों के अनुसार दीपावली की पूजा में भगवान गणेश को जो व्यक्ती दूर्वा घास अर्पित करता है तो उसे कोई भी गरीब नहीं बना सकता ऐसा व्यक्ती स्वयम ही धनी हो जाता है इस दिन प्रसाद के रूप में दूर्वा घास अवश्य लाना चाहिए और पूरे परिवार को खिलाएं भगवान गणेश की कृपा हमेशा आपके परिवार पर बनी रहेंगी जो व्यक्ती दीपावली के दिन माता लक्ष्मी को खीर अर्पित करता है तो उसकी कुंडली में वारे न्यारे हो जाते हैं उस व्यक्ती की लौटरी लग जाती है उसे धनी होने से कोई भी नहीं रोक सकता माता रानी को अर्पित करके प्रसाद स्वरूप में पूरे परिवार को ये जरूर खिलाएं इससे बंद किस्मत के ताले भी खुल जाते हैं धन संपन्नता एश्वर्या उसके जीवन में हमेशा वास करती है इस दिन खीर अर्पित करने से माता लक्ष्मी सच्चे हृदय से आपको आशीरवाद देती है माता बड़ी प्रसन्न हो जाती है भक्तों आप जानते हैं धन तेरस और दीपावली पर वह ऐसी कौन सी चीज है जो घर में कभी नहीं बनानी चाहिए नहीं तो पूरा घर बरबाद हो जाएगा किसी भी व्यक्ति को ऐसा खाना नहीं खाना चाहिए ऐसा खाना घर में बनने पर माता लक्ष्मी घर का त्याग कर देती है भगवान धनवंतरी क्रोधित हो जाते हैं आईए जानते धर्म शास्त्र के अनुसार धन तेरस और दीपा वली पर लहसुन प्याज का खाना कभी नहीं खाना चाहिए क्योंकि इस दिन भगवान धनवंतरी और माता लक्ष्मी की पूजा का विधान है इस दिन जो भी व्यक्ति लहसुन प्याज का खाना खाता है उसके घर में हमेशा राहु केतु का वास हो जाता है भगवान क्षणी भी नाराज हो जाते हैं और अगर घर में राहु केतु का वास हो जाएगा तो वहाँ पर माता लक्ष्मी और भगवान धनवंतरी की कृपा कभी नहीं बचेगी और यह बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए वेदों के अनुसार खास तौर पर धन तेरस के दिन ही राहु केतु की भी उत्पत्ती हुई थी और उनकी मुह की लाल से जिन पौधे का जन्म हुआ था वह है लहसुन और प्याज का जो भी धन तेरस और दीपावली पर लहसुन प्याज का सेवन करेगा उसके घर में राहु केतु का वास हमेशा के लिए हो जाएगा कंगाल हो जाएगा बरबाद हो जाएगा इसलिए ऐसा खाना भूल कर भी इस समय खास तौर पर कभी मत खाना आप बाकी दिनों में खा सकते हैं पर धन तेरस और दीपावली पर लहसुन प्याज का खाना कोई भी मत खाना छोटे छोटे बच्चे यह गलतियां अकसर कर देते हैं अकसर बाजार से डिबबाबंध खाना खा लेते हैं या चिप्स कुरकुरे आदि खा लेते हैं जिसमें लहसुन प्याज होता है इसलिए कम से कम धन तेरस और दीपावली पर इन चीजों से दूर रहे दोस्तों जरा आप ही सोचिए आप खास तोर पर धन तेरस और दीपावली पर राहु केतु को अपने घर में बुलाएंगे या फिर भगवान धनवंतरी और माता लक्ष्मी को इसलिए अपने घर का सत्यानाश जान बूझ करना करें आगे आपकी मर्जी दोस्तों शास्त्रों के अनुसार माना जाता है कि भगवान धनवंतरी की कृपा प्राप्त करने के लिए पीली चीज घर में इस दिन अवश्य बनाना चाहिए जैसे कड़ी पकोड़ा पीले चावल पीला हलवा पीली खीर आधी अवश्य बनानी चाहिए क्योंकि इस दिन पीला रंग स्वर्ण माना गया है तथा सोने चांदी के समान माना गया है भगवान धनवंतरी को पीला रंग अतिप्रिय है पीली चीजें अतिप्रिय है इस दिन पीली चीजें अवश्य खानी चाहिए पीला रंग अवश्य धारण करना चाहिए पीले रंग से भगवान धनवंत्री आकर्षित होते हैं तो ऐसे में माता लक्ष्मी भी आपके उपर घर में स्थाई रूप से अपना आवास बनाएंगे भक्तो माना जाता है कि धन तेरस और दीपावली जैसे महापर्व को कभी भी कर्ज लेकर के नहीं मनाना चाहिए जो व्यक्ति कर्ज लेकर दीपावली का त्योहार मनाता है उसके घर में उल्टा और कर्जा हो जाता है शास्त्रों में एक उलेख है कि माता लक्ष्मी उसी के घर में वास करती है जो सच्चे हृदय से माता रानी को बुलाता है माता लक्ष्मी मात्र एक मिश्री के टुकडे से भी प्रसन्न हो जाती है बस आपके मन में सच्ची श्रद्धा होनी चाहिए पूजा पाठ आप सच्चे हृदय से करेंगे तो आपके लिए चंद सिक्के हीरे के समान है और अगर मन से सच्ची श्रद्धा ना हो तो आपके करोडों रुपए भी बेकार है माता लक्ष्मी सच्ची श्रद्धा की भूखी है सच्चे प्यार की भूखी है आपकी दौलत की नहीं भगवान शनी भी कहते हैं कि कर्ज लेकर धार्मिक तीर्थ यातरा धार्मिक पूजा अनुष्ठान कोई भी पर्वत्योहार नहीं मनाना चाहिए इस से उल्टा जीवन में दोश लगते हैं दोस्तों दीपावली की रात और धन तेरस की रात यह साथ गलतियां कभी नहीं करनी चाहिए आईए जानते हैं दीपावली की रात मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए इस दिन पत्नी से दूरी बना कर रखनी चाहिए लहसुन प्याज का खाना नहीं खाना चाहिए सुहागिन महिला को बाल नहीं धोने चाहिए इसलिए एक दिन पहले ही अपने बालों को धो ले दीपावली पर कोई भी धार्मिक वस्तु को कभी भी किसी दूसरे व्यक्ति को नहीं देनी चाहिए इससे माता लक्ष्मी नाराज हो जाती है दीपावली पर घर में ज़ाडु लाई जाती है धन तेरस पर घर में ज़ाडु लाई जाती है कभी किसी को दी नहीं जाती ऐसा दुष्ट काम कोई अंधा व्यक्ती भी नहीं करता अपने घर का जाड़ू कभी किसी को मत देना दीपावली पर बड़ों का सम्मान अवश्य करना चाहिए इस दिन बुजर्गों के पैर छूने चाहिए माता लक्ष्मी स्वयम स्त्री स्वरूप है इसलिए इस दिन स्त्री का अपमान नहीं करना चाहिए क्योंकि स्त्री स्वयम लक्ष्मी का रूप मानी जाती है दीपावली पर चुगली आदी नहीं करनी चाहिए किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए इसलिए पैसों का लेंदेन ना करें उधार करजा भी ना ले दिपावली पर अगर कोई व्यक्ति आपके द्वार पर कुछ मांगने के लिए आए तो उसे मना नहीं करें हो सकता है उस व्यक्ति के रूप में स्वयम शक्ति स्वरूपा माता लक्ष्मी हो क्योंकि घर घर जाकर माता लक्ष्मी भ्रमन करती है और उसी घर में वास बनाती है जो सच्चे हृदय वाला हो जो दूसरों का दुख समझता हो माता लक्ष्मी साक्षात कन्या स्वरूप है घर के दर्वाजे पर भी आती है उन्हें खाली हाथ ना जाने दें कन्याओं को मीठा अवश्य खिलाएं माता लक्ष्मी को मीठा भोग अतिप्रिये है इस दिन कन्या का अपमान जो भी करेगा उसे माता लक्ष्मी के विरोध का सामना करना पड़ेगा दीपावली पर अगर आपका घर गंदा है तो माता लक्ष्मी नाराज हो जाएंगी इसलिए घर को साफ करें और गंगा जल का काव अवश्य करें घर के मुख्य दर्वाजे पर गंगा जल अवश्य छड़कना चाहिए क्योंकि भक्तों यह माता के आने का द्वार है माँ आपके घर में आने वाली है इसलिए माता रानी का स्वागत लाल फूलों से अवश्य करें इस दिन जो भी स्त्री लाल वस्तर को पहनेगी उसके उपर हमेशा मा लक्ष्मी की कृपा बरसेगी यह माता लक्ष्मी को लाल वस्तू से अधिक प्रेम शास्तरों के अनुसार माना जाता है कि दीपा वली पर किसी स्त्री को काले कपड़े पहनने नहीं चाहिए इससे पती कंगाल हो जाता है धर्म शास्तरों के अनुसार माना जाता है कि खास तोर पर दीपावली के दिन सफाई करते समय घर का कचरा उस दिन बाहर ना फेंके नहीं तो आप कंगाल हो जाएंगे घर का कचरा अगले दिन बाहर फेंकना चाहिए दोस्तों अब हम आपको दिवाली पर करने वाले ऐसे अच्चू को पाय बताने जा रहे हैं जिसको अगर आप कर रलेते हैं तो आपकी हर प्रकार की समस्या हल हो जाएगी दोस्तों भगवान विश्णुजी तथा माता लक्षमी को हाथी प्रिय रहा है है इसी लिए घर में चांदी या सोने का हाथी रखना चाहिए चांदी के हाथी के घर में रखे होने से शांती रहती है और ये राहू के किसी भी प्रकार के बुरे प्रभाव को होने से रोकता है भक्तों पीली कौडी को देवी लक्षमी का प्रतीक माना जाता है कुछ सफेद कौडियों को केसर या हल्दी के घोल में भिगो कर उसे लाल कपड़े में बांध कर घर में तिजोरी में रखें ये कौडियों धन लक्षमी को आकरशित करती है दोस्तों चांदी का एक छोटा सा घड़ा लेकर जिसमें तामबे चांदी पीतल के सिक्के रख सकते हैं उसे गड़वी कहते हैं इसे घर की तिजोरी या किसी सुरक्षित स्थान पर रखने से धन और समरिध्धी बढ़ती है दीपावली पूजन में इसकी भी पूजा होती है भक्तों एक कांस्य या तामर कलश में जल भर कर उसमें कुछ आम के पत्ते डाल कर उसके मुख पर नारियल रखा होता है कैलाश पर रोली से स्वास्थिक का चिन्ह बना कर उसके गले पर मौली बांधी जाती है दोस्तों माता लक्षमी की कृपा हमेशा घर पर बनी रहे इसके लिए हमें उनके समक्ष साथ मुख वाला दीपक जलाना चाहिए दीपक में ही होना चाहिए दीपावली पर यह कार्य अवश्य कीजिए यह भी कहा जाता है कि लक्ष्मी माता की मूर्ती के सामने नौ लएवाली घी का दीपक जलाने से जल्दी धन लाभ मिलता है और आर्थिक मामले में उन्नती होती है दोस्तों वर्तमान में रंगोली का प्रचलन सबसे अधिक है माता लक्ष्मी की पूजा स्थल के पास रंगोली अवश्य बनाए भक्तों दीपा वली की रात को घर में और घर के आसपास खास जगहों पर दीपक जला कर रखे जाते हैं कहते हैं कि दीपा वली की रात को देवाले में गाय के दूद का शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए इससे तुरंत ही कर्ज से छुटकारा मिलता है और आर्थिक तंगी दूर हो जाती है दीपा वली की रात को दूसरा दिया लक्ष्मी पूजा के दौरान जलाएं तीसरा दिया तुलसी के पास चौथा दिया दर्वाजे के बाहर पांचवां दिया पीपल के पेड के नीचे छठा दिया पास के किसी मंदिर में सातवां कचरा रखने वाले स्थान पर आठवा बाथरूम में नौवा मुंडेर पर दसवां दिवारों पर ग्यारहवां खिड की बारहवां छठ पर और तेरहवां हम किसी चौराहे पर दीपावली पर कुल देवी या देवता यम और पितरों के लिए भी दीपक जलाये जाते हैं लक्ष्मी भोग में दोस्तों लक्ष्मी जी को मखाना और अनार पान सफेद और पीले रंग के मिष्ठान के सरभात आधी पसंद है कम से कम ग्यारह शुक्रवार को जो कोई भी व्यक्ती एक लाल फूल अरपित कर लक्ष्मी जी के मंदिर में उन्हें यह भोग लगाता है तो उसके घर में हर तरह की शान्ती और सम्रिद्धी रहती है किसी भी प्रकार से धन की कमी नहीं रहती पूजन के दौरान सोलह प्रकार की गुजिया चड़ाये जाते हैं आहवान में पोलहरा चड़ाया जाता है इसके बाद चावल बादाम पिस्ता चोहारा हल्दी सुपारी गेहू नारियल अर्पित करते हैं केवडे के फूल और अमर बेल का भोग अर्पित करते हैं दोस्तों देवी लक्षमी की पूजा के समय गोमती चक्र को पूजा की थाली में रखकर मां की पूजा करें पूजा के बाद गोमती चक्र को तिजोरी में रखें आपके घर में धन बढ़ने लगेगा इसी प्रकार हल्दी की गांठ पीली कौडियां और एकाक्षी नारियल भी पूजा की थाली में रखकर पूजा करें और बाद में उसे रोजी में रख ले कई बार लोग खूब मेहनत करने के बाद भी उतना धन नहीं कमा पाते जितनी आप मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद भी आपके धन की तिजोरी खाली ही रहती है तो उसे पूरा साल भरा रखने के लिए आपको धन 13 के दिन और दिवाली के दिन कुबेर यंत्र की विधिविधान से पूजा भी करनी चाहिए कुबेर देवता के मंत्र की कम से कम एक माला या इन क्यावन बार जाप करना चाहिए ग्यारहवी वस्तु है, सोने चांदी के आभूशन या फिर सिक्का अपनी सामर्थे के अनुसार आपको आज के दिन सोने चांदी के आभूशन या फिर कोई भी चांदी काका खरीदना चाहिए और उसकी भी पूजा आपको करनी चाहिए यदि आपकी सामर्थ ना हो तो आप सोने चांदी के आभूशन की बजाए, मिट्टी के बरतन या एक मंच भी आज के दिन यदि खरीद कर घर लाते हैं तो उससे भी आपके घर में पूरे साल खूब बरकत होती है सब जानते हैं कि धन तेरस के दिन नई बरतनों की खरीदारी की जाती है लेकिन नई बरतनों में भी आपको ये ध्यान रखना है कि आज के दिन यदि आप पीतल के बरतन खरीद कर लाते हैं तो वह ज्यादा शुब होते हैं पुरानी तूटे बरतनों को बदल कर भी नए बरतन, घर पर खरीद कर ला सकते हैं, जिसको यदि सामर्थे बरतन खरीदने की ना हो, तो उन्हें आज के दिन केवल पूजा से संबंधित, जो भी सामग्री है, वह खरीद कर घर आने चाहिए, ऐसा करने से भी आपको धन कुब बरतन इस दिन भूल से भी नहीं खरीदनी चाहिए, लोहे के बरतन खरीदने से एक तो शनी दोश सकता है, शनी ग्रह से संबंधित परेशानियां आपके जीवन में, आपकी कुंडली में घर परिवार में आ सकती, हैं और राहु केतु ग्रह भी बलवान हो जाते हैं, दोस् अगर आप अब तक बताई गई सभी वस्तुएं खरीदने में असमर्थ हैं, तो आज के दिन यदि आप अपने घर में पूजा से संबंधित कोई भी वस्तु खरीद कर लाते हैं, तो उससे भी आपको धन तेरस के दिन की गई पूजा का पुण्य अवश्य ही प्राप्त हो पूरे हफते पढ़ने वाले जो भी वरत्योहार है और रामायन महाभारत की किताबें और अगर आप पढ़ते हो तो आप पुरान भी आप अपने घर पर ला सकते हैं और पुरान घर पर लाने के बाद जब भी आपको समय हो तो खुद ही पढ़ना चाहिए और दूसरों को भी पढ़कर सुनाना चाहिए ये सारी वस्तुएं यदि आप इन में से कुछ भी वस्तु को खरीद कर लाते हैं तो कहा जाता है कि आपके घर में पूरे वर्ष मा लक्ष्मी जी की कृपा बनी रहती है घर में कभी भी आपको कर्ज लेने की स्थिति नहीं आएगी आप जि भी आएगी धन्यवाद